हेलो स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं exercise 6.3 का क्वेश्चन नंबर फर्स्ट देखते हैं क्या है। स्टेटमेंट रीड करने से पहले मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप एक बार इंट्रोडक्शन वीडियो अच्छे से देखिए, then आप इन क्वेश्चंस को करेंगे तो आपको बिल्कुल ईजी लगेंगे। कौन सा एंगल किसके इक्वल होता है, कैसे पता चलता है, वो इंट्रोडक्शन में समझाया हुआ है। तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से आप वीडियो देख सकते हैं। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट क्या है। In figure sides Q P and P Q of triangle P Q R are produce to point S and T. उसने क्या कहा है कि आर क्यू को हमने टी तक प्रोड्यूस किया है, क्यू पी को हमने एस तक प्रोड्यूस किया। प्रोड्यूस मतलब आगे बढ़ाया है। If angle S P R, S P R 135 degree हो, पी क्यू टी हमारा 110 डिग्री हो, तो हमने P R Q find out करना है। पी आर क्यू, तो ये एंगल क्या होगा ये हमने फाइंड आउट करना है। तो सबसे पहले जो चीज़ हमें क्वेश्चन में गिवन है वो राइट डाउन करेंगे। तो गिवन क्या है हमें, angle S P R is equal to 135 degree. Next हमें गिवन है angle P Q T is equal to 110 degree. ये चीज़ गिवन है। फाइंड क्या करना है, यहाँ पे टू फाइंड लिख सकते हैं हम। एंगल पी आर क्यू हमने फाइंड आउट करना है। ये चीज़ तो हमने लिख दी, ये तो फर्स्ट स्टेप होता है थ्योरम्स का। उसके बाद बात करते हैं, अब देखो ये एंगल और ये एंगल, ये और ये लीनियर पेयर हैं, ये एंगल और ये एंगल लीनियर पेयर हैं। अगर मैं इस एंगल को फाइंड आउट कर लूं, इस एंगल को फाइंड आउट कर लूं, तो ये इजीली फाइंड आउट कर सकता हूं। क्यों? देखो हमें ट्रायंगल के दो एंगल मिल जाएंगे, ये और ये। थर्ड एंगल हम इजीली फाइंड आउट कर सकते हैं by angle sum property of triangle से। तो ये एंगल और ये एंगल फाइंड आउट कर लेंगे। कैसे? सबसे पहले बात करते हैं एंगल एस पी आर प्लस में angle R P Q is equal to 180 degree. देखो S P R, S P R और हमारा क्या है आर पी क्यू, तो ये एंगल और ये एंगल दोनों का सम क्या होगा 180 डिग्री। तो यहाँ पे रीजन भी लिख देंगे हम क्या, बाय लीनियर पेयर। तो लीनियर पेयर से क्या हो जाएंगे, ये दोनों के दोनों एंगल का सम क्या आ जाएगा 180 डिग्री। अब हमें एस पी आर गिवन है 135, तो यहाँ पे यूज कर लेंगे। तो 135 डिग्री प्लस में angle R P Q is equal to 180 degree. तो एंगल आर पी क्यू क्या आ गया हमारा 180 माइनस 135 डिग्री। तो angle R P Q is equal to 180 में से 135 को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो क्या आ जाएगा हमारा 45 डिग्री।
तो आर पी क्यू की वैल्यू आ चुकी है हमारी 45 डिग्री। नेक्स्ट बात करेंगे हम इस एंगल की, ये कैसे निकलेगा, एंगल टी क्यू पी प्लस में angle P Q R is equal to 180 degree. इसको भी लिखेंगे यहाँ पे रीजन बाय लीनियर पेयर से। अब हमें गिवन क्या है, टी क्यू पी गिवन है 110, तो टी क्यू पी की जगह हम 110 वैल्यू पुट कर देंगे, प्लस में angle P Q R is equal to 180 degree. तो एंगल पी क्यू आर कितना आ जाएगा यहाँ से, 180 डिग्री माइनस में 110, means angle P Q R is equal to आ गया हमारा 70 डिग्री। दोनों एंगल्स की वैल्यू आ चुकी। अब बात करते हैं by angle sum property of triangle क्या होती है, किसके इक्वल होता है, इन ट्रायंगल पी क्यू आर, तीनों एंगल का सम क्या होगा 180 डिग्री, पता है आपको। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे हम, angle P R Q plus में angle R P Q plus में angle P Q R is equal to 180 degree. P R Q find out करना है, angle P R Q plus में आर पी क्यू क्या है हमारा 45 प्लस में पी क्यू आर कितना है 70 इज इक्वल टू क्या हो जाएगा 180 डिग्री। तो यहाँ पे angle P R Q is equal to किसके हो गया 180 माइनस में इसको राइट साइड लेके जाएंगे 115 डिग्री, तो angle P R Q is equal to क्या आ गया 65 degree. This is the answer. यही तो हमने फाइंड आउट करना था। I hope आपको समझ में आ गया होगा। कोई डाउट अगर आपको लगे तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। नेक्स्ट बात करेंगे अपने क्वेश्चन नंबर सेकंड की। क्वेश्चन नंबर सेकंड के अंदर हमें क्या गिवन है, in figure angle x is equal to 62 degree, angle x हमें गिवन है 62, एंगल एक्स वाई जेड हमें गिवन है 54, एक्स वाई जेड ये पूरा हमें 54 डिग्री गिवन है। If Y O and Z O are the bisector, Y O और जेड ओ, बाइसेक्टर का मतलब है ये इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर रहा है, 54 को क्या करेगा, ये ऊपर भी 27 नीचे भी 27, सिमिलरली ये एंगल और नीचे वाला एंगल क्या होंगे दोनों equal respectively of triangle X Y Z. Find angle O Z Y, O Z Y, तो ये एंगल हमने फाइंड आउट करना है, Y O Z, Y O Z, और ये एंगल हमने फाइंड आउट करना है। तो ये दो एंगल हमने फाइंड आउट करने हैं। तो सबसे पहले क्या करना है, हमें जो चीज गिवन है उसको राइट डाउन कर लेते हैं। तो गिवन क्या है हमें, एंगल एक्स गिवन है 62 डिग्री, एंगल एक्स वाई जेड जो गिवन है वो हमें गिवन है 54 डिग्री, और टू फाइंड हमने फाइंड आउट क्या करना है, एंगल ओ जेड वाई और एंगल वाई ओ जेड, ये हमने फाइंड आउट करने हैं दोनों के दोनों। तो चलिए कैसे करेंगे, सबसे पहले मैं देखो एंगल सम प्रॉपर्टी का यूज करेंगे। ये एंगल गिवन है, ये एंगल गिवन है, तो ये एंगल एंगल सम से फाइंड आउट कर लेंगे हम। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, बाय एंगल सम प्रॉपर्टी। किस ट्रायंगल में अप्लाई कर रहे हैं, इन ट्रायंगल एक्स वाई जेड। इसके अंदर देखो क्या हो जाएगा, angle x Y Z plus में angle Y Z X plus में एंगल जेड एक्स वाई, तीनों एंगल का सम क्या हो जाएगा 180 डिग्री। एक्स वाई जेड कितना गिवन है 54 प्लस में Y Z X, Y Z X हमने फाइंड आउट करना है, तो angle Y Z X plus में Z X Y, Z X Y कितना हो जाएगा 62 degree is equal to 180 degree. तो एंगल वाई जेड एक्स किसके इक्वल आ गया 180 माइनस में 62 और 54 कितना हो जाएगा हमारा 116 इज इक्वल टू क्या आ जाएगा 64 डिग्री। 180 में से 116 सब्ट्रैक्ट करेंगे 64 डिग्री आ गया। तो ये पूरा एंगल आ गया हमारा 64। अब ये 64 है तो ये किस कितना हो जाएगा, बाइसेक्टर बोला तो इसका हाफ होगा। तो इनको कैसे लिखेंगे देखेंगे आप कैसे फाइंड आउट करेंगे। यहां पे सबसे पहले बात कर लेते हैं हम एंगल ओ जेड वाई की। ओ जेड वाई किसके इक्वल होगा, half of angle X Z Y के, एक्स जेड वाई का हाफ। क्लियर है, क्योंकि बाइसेक्टर गिवन है तो। और दूसरा भी लिख देंगे यहाँ पे angle O Z O Y Z तो हमें जरूरत ही नहीं है अभी, चलो यहाँ पे फाइंड आउट जरूर करना पड़ेगा। O Y Z is equal to क्या हो जाएगा, half of angle X Y Z, X Y Z का हाफ। एंगल बाइसेक्टर गिवन है हमें, तो यहां से angle, angle O Z Y की वैल्यू फाइंड आउट करते हैं। O Z Y is equal to क्या हो जाएगा, half of X Z Y. देखो एक्स जेड वाई ये पूरा कितना है हमारा 64, तो मल्टीप्लाई 64 डिग्री, 2 से डिवाइड किया तो कितना आ गया 32 डिग्री, मीन्स ये आ गया हमारा 32 डिग्री। क्लियर है। उसके बाद angle O Y Z is equal to half of angle X Y Z कितना है 54, तो 54 का हाफ करेंगे तो कितना आ गया हमारा 27 डिग्री, ये आ गया हमारा 27 डिग्री। थर्ड एंगल हमने फाइंड आउट करना है, तो यहाँ पे भी दोबारा क्या लगाएंगे, बाय एंगल सम प्रॉपर्टी।
किसमें? इन ट्रायंगल, कौन सी ट्रायंगल यूज करेंगे अब? O Y Z, O Y Z के अंदर हमें पता है angle O Y Z plus में angle O Z Y plus angle Y O Z is equal to 180 degree. O Y Z कितना है? 27 प्लस में ओ जेड वाई कितना है? 32 प्लस में angle Y O Z is equal to 180 degree. तो यहाँ से एंगल वाई ओ जेड कितना आ गया हमारा? 180 माइनस में 32 और 27 कितना होता है? 59। तो एंगल वाई ओ जेड किसके इक्वल आ गया हमारा? 180 में से 59 सब्ट्रैक्ट करेंगे तो 121 degree. This is the answer. I hope आपको समझ में आ गया होगा क्वेश्चन। कोई डाउट अगर आपको लगे तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। अदरवाइज इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट करके बताइए चैनल के बारे में, और क्लास 6 से लेकर 12 तक के बच्चों को शेयर जरूर कीजिए। Thank you students for watching this video. Thanks.